जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग सरकार की new hydrogen policy के बारे में बात करेंगे। आपको बताऊंगा कि new hydrogen policy kya hai, इस new hydrogen policy के तहत सरकार green hydrogen और green amoniya बनाने पर इतना जोर क्यों दे रही है तथा इस green hydrogen को भविष्य का ईंधन क्यों कहा जा रहा है। हर एक चीज़ पर तफसील और तसल्ली से बात होगी। आपको लेकर चलते हैं अपने बोर्ड पर, जहां हर एक चीज़ क्लियरेंस के साथ आपको आसान भाषा में बताऊंगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि new hydrogen policy kya hai. देखिए, new hydrogen policy को जानने से पहले थोड़ा सा आप यह जान लीजिए कि 15 अगस्त 2021 को, यानी कि पिछले 15 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किला की प्राचीर से national hydrogen mission का ऐलान किया था। यह national hydrogen mission kya hai, इसके बारे में अभी हम लोग बात करेंगे, लेकिन यह जान लीजिए कि जो new hydrogen policy है जिसके बारे में कल ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने बताया, यह इसी national hydrogen mission की पहली कड़ी है। अब समझिए national hydrogen mission के तहत क्या होगा, तो इसके तहत दो चीज़ें बनाई जाएगी, एक green hydrogen और दूसरा green amoniya. Green hydrogen और green amoniya दोनों को भविष्य का ईंधन कहा जाता है। समझिए, green hydrogen की जब हम बात करते हैं तो यह hydrogen वैसे भी ईंधन का एक बहुत अच्छा स्रोत माना जाता है, और green hydrogen इसलिए क्योंकि जब यह फ्यूल के रूप में जलेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित नहीं करेगा। जैसे आपको पता है कि कोयला, पेट्रोलियम, डीजल जितने भी यह सब फ्यूल के रूप में प्रयोग किया जाता है तो इससे कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित होता है। और भारत सरकार का लक्ष्य है कि 2070 तक भारत को एकदम कार्बन फ्री देश बनाना है, तो उसी की दिशा में पहला कदम है green hydrogen. तो अब समझिए, इस new hydrogen policy के तहत सरकार 2030 तक 50 लाख टन green hydrogen का उत्पादन करेगी अपने ही देश में। अर्थात इस new hydrogen policy के तहत 2030 तक 50 टन green hydrogen का उत्पादन करने का लक्ष्य रखा गया है। समझिए कि इससे फायदा क्या होगा। इससे फायदा यह होगा कि पेट्रोलियम के लिए अभी हमें दूसरे देशों पर निर्भर रहना पड़ रहा है, इससे पेट्रोलियम की निर्भरता कम होगी। और जो सबसे बड़ी बात है कि चीन अभी दुनिया में green hydrogen का उत्पादन करने में नंबर वन देश बन गया है, तो कहीं ऐसा ना हो कि इस मामले में भी हम लोग चीन से पीछे रह जाएं। तो इसलिए यह कदम उठाना भारत सरकार के लिए काफ़ी जरूरी है, जिसके बारे में सरकार तत्पर है और लग रहा है कि काम कर रही है। तो जो green hydrogen और green amoniya है, इससे कौन-कौन कंपनियों पर असर पड़ेगा, किन-किन कंपनियों के शेयर प्राइस में तेजी आएगी, अब उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले समझिए कि गेम चेंजर किन किन कंपनियों के लिए होने जा रहा है। इसमें गेल है, गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड, दूसरा एनटीपीसी है, रिलायंस इंडस्ट्री है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, लार्सन और टुब्रो जैसी कंपनियां हैं। इसमें आप देखेंगे तो गेल और एनटीपीसी पहले से ही इस तरह के कामों में लगी हुई हैं। दूसरा, green hydrogen की बनाने वाली जो टेक्नोलॉजी है, जो जिस टेक्नोलॉजी के जरिए green hydrogen का उत्पादन किया जाएगा, वह कंपनियां बनाती है बीएएसएफ इंडिया और लिंडे इंडिया। इस टेक्नोलॉजी पर कंपनियां काम करती हैं, इस पर भी आप नजर रख सकते हैं। अब बात करते हैं जो इस जो green hydrogen उत्पादन करने के लिए गुड्स और मशीनरी बनाएगी जो कंपनियां, उसमें थर्मेक्स लिमिटेड, बॉस और क्यूमिन्स इंडिया, इस कंपनी पर भी आप नजर रख सकते हैं। और सबसे काम की बात, डिजाइन कौन तैयार करेगा, जिस तरह के सेटअप उसमें किए जाएंगे उसका डिजाइन कौन बनाएगा, वो बनाएगी केपेट टेक्नोलॉजी, केपीआईटी टेक्नोलॉजी। इसके बारे में मैंने कुछ दिन पहले ही वीडियो बनाया था, आप इस कंपनी पर जरूर नजर रखिएगा। अभी शेयर प्राइस कुछ ज़्यादा नहीं है और ऑलरेडी जो green hydrogen का यूज़ करते हैं कंपनियां, वो कौन कौन से, तो उसमें देखेंगे दीपक नाइट्रेट मस्त कंपनी है, इस पर एकदम नज़र बना के रखिएगा आप। उसके अलावा आरती इंडस्ट्री, एल्काइल एमाइंस जैसी कंपनियां ऑलरेडी green hydrogen का उत्पादन कर रही हैं। तो जब सरकार ने new hydrogen policy का ऐलान किया है जिसके तहत 2030 तक 50 लाख टन green hydrogen उत्पादन करना है, तो इसके चलते जो इस तरह के कारोबार से जुड़ी हुई कंपनियां हैं उसमें काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। आप जरूर इस तरह की कंपनियों पर नज़र बना के रखिएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।